आज के कंपटीशन भरे दौर में अगर आज भी आप ब्लॉगर पे हो तो कहीं ना कहीं आप ना बहुत कुछ मिस आउट कर रहे हो। ब्लॉगर यूज करने में कोई दिक्कत नहीं है, बट कंसिडरिंग कि जितना कंपटीशन आज की डेट में है, आपके ब्लॉग को अच्छा दिखना बहुत ज़रूरी है। एंड ये सारे ऑप्शंस आपको वर्डप्रेस पे काफ़ी आसानी से मिलते हैं। अभी एक दस परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है अगर आप मेरा कूपन कोड और मेरे लिंक से खरीदते हो, क्योंकि जैसे ही आप मेरे लिंक और मेरे कूपन कोड यूज़ करके खरीदते हो, मैं आपको पाँच सौ डॉलर वर्थ की फ्री गुडीज आपको भेजता हूँ। तो नॉर्मल येस नो वाली पुश नोटिफिकेशन यूज़ करनी है, आपको नो वाला ऑप्शन हाइड नहीं करना है बिकॉज ये अगेंस्ट द पॉलिसी है। Hello guys, welcome back. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ Website Review Series का पार्ट नाइन। दोस्तों ये वाला जो पार्ट है इसमें मैं कर रहा हूँ थोड़े से चेंजेस। चेंजेस क्या है कि आज जो मैं ब्लॉग्स रिव्यू करूंगा वो मैं शुरू कर रहा हूं अपनी लिस्ट के सबसे नीचे वाले सेक्शन से, क्योंकि मैंने देखा है बहुत से लोगों ने रिसेंट में नए सबमिशंस किए हैं, तो मैं चाहूंगा कि मैं उनको एंटरटेन करूं जो रिसेंट में अपने ब्लॉग के सबमिशंस कर रहे हैं। एंड आज की वीडियो में मैं कुछ चालीस से पचास ब्लॉग्स को रिव्यू करूंगा, आपको बताऊंगा कि कैसे आप एग्जैक्टली अपने ब्लॉग को इम्प्रूव कर सकते हो, कैसे एग्जैक्टली आप अपने ब्लॉग के ट्रैफिक को ग्रो कर सकते हो। एंड अगर मेरे को आपका ब्लॉग बहुत ज़्यादा पसंद आता है तो मैं आपको आपके ईमेल एड्रेस पे फ्री में आपको प्रोवाइड करने वाला हूं आपके ब्लॉग को और ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करने वाली एक डिटेल्ड स्ट्रैटेजी और audit report by me directly, मतलब मैं खुद आपके लिए वो रेडी करूंगा एंड मैं आपको वो शेयर करूंगा आपके ईमेल एड्रेस पे फ्री ऑफ कॉस्ट। बट उसके लिए एक ही शर्त है कि मेरे को आपका ब्लॉग एक्चुअली में बहुत पसंद आना चाहिए, और अगर आपका मैं वो ब्लॉग मेंशन करता हूँ और अगर मैं भूल जाता हूँ आपको वो चीज़ ईमेल करना, तो आप मेरे को ईमेल कर सकते हैं उस सब्जेक्ट लाइन में डालते हुए कि free audit for my blog. चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड मैंने देखा दोस्तों बहुत से लोगों को कंफ्यूजन है कि Website Review Series में अपना ब्लॉग सबमिट कैसे करें, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जाना है, वहां पे एक फॉर्म का मैंने लिंक दिया है, उस फॉर्म पे आपको जाना है, क्लिक करना है, खोलना है, अपने गूगल से साइन इन करना है जीमेल आईडी से, एंड वहां पे कुछ मैंने आपसे सात आठ क्वेश्चंस पूछे, उन सात आठ क्वेश्चंस का आंसर कर देना है। दैट इज इट दोस्तों। वो फॉर्म आप भर के इस वीडियो में या मेरी आगे आने वाली वीडियोस में फीचर हो सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड बढ़ते हैं अपनी कुछ फर्स्ट ट्वेंटी वेबसाइट्स के ऊपर जिनका हम रिव्यू आज करेंगे। यस, सो सबसे पहला ब्लॉग जो आया है वो आया है ऑटोमोबाइल वाले डॉट कॉम। ओके, इन्होंने सतीश भैया का पुश रॉकेट वाला नोटिफिकेशन लगा रखा है, काफ़ी अच्छी बात है। सो सबसे पहला इन्होंने इन्होंने बनाया ऑटोमोबाइल के ऊपर ब्लॉग बनाया, एंड इन्होंने जो ब्लॉग बनाया वो थोड़ा सा मेरे को अच्छा क्यों लग रहा है, क्योंकि ये ना थोड़े यूनिक टॉपिक कवर कर रहे हैं, जैसे महिंद्रा सोलह सीटर बस प्राइस। अब ये न्यूज़ नहीं कवर कर रहे कि ऐसी कोई लॉन्च होने वाली है या क्या कैसे, ये एवरग्रीन कीवर्ड पे काम कर रहे हैं। और इनका लास्ट आर्टिकल गया हुआ है आठ अप्रैल का, जो कि ठीक है। अगर मैं आर्टिकल लेंथ की बात करूँ तो वो आपको थोड़ी सी इंप्रूव करनी चाहिए, क्योंकि आर्टिकल की आपकी लेंथ जो है वो थोड़ी सी छोटी है। ब्लॉग डिज़ाइन आपका अभी के लिए ठीक है, आपको ज़्यादा उस पर काम करने की ज़रूरत नहीं है। एंड कीवर्ड्स भी आप ठीक से कवर कर रहे हो, बस मैं आपसे बोलूँगा कि आपको और ज़्यादा कंसिस्टेंसी के साथ अपने आर्टिकल्स की लेंथ बढ़ानी है। इमेजेस वगैरह आप ठीक डाल रहे हो, इंटरनल लिंकिंग भी अगर आप अपने ब्लॉग में करोगे तो वो भी आपको बेनिफिट देगा, थोड़ी और ज़्यादा आप कर सकते हो। आप थोड़ी अभी कम इंटरनल लिंकिंग कर रहे हो, इंटरनल लिंकिंग के साथ आपको अदर ब्लॉग्स को भी लिंक करना है तो उनको भी आप अगर लिंक करोगे तो अच्छा रहेगा। आप यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि वेब स्टोरीज भी बना रहे हो, सो कंसिडरिंग कि वेब स्टोरीज अब बहुत अच्छा वर्क तो नहीं करती है, बट फिर भी अगर आपके लिए वर्क कर रही है तो काफ़ी अच्छी बात है। नेक्स्ट है दोस्तों बिहार रिजल्ट्स डॉट कॉम। तो इन्होंने रिजल्ट नीश के ऊपर अपना ब्लॉग बनाया हुआ है। एंड प्रॉब्लम यहाँ पे इनकी ये कि पहली बात तो इन, इन्होंने जो अपना फूटर है वो सही से कस्टमाइज नहीं कर रखा है। अभी भी यहाँ पे मेरे को काफ़ी सारी डेमो इन्फॉर्मेशन दिख रही है, तो जो इन्फॉर्मेशन आपको नहीं दिखानी आप उन इन्फॉर्मेशन को टोटली हटा दो, राइट। एंड यहाँ पे क्योंकि आपने नीश थोड़ी सही पकड़ी है, आ, मतलब कहीं ना कहीं आप ब्रॉड रिजल्ट्स नहीं कवर कर रहे हो, आप सिर्फ बिहार रिलेटेड जितने भी रिजल्ट्स हैं वो कवर कर रहे हो, तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए बेनिफिशियल हो सकता है। तो आपको सिंपली करना क्या है कि आप जैसे यहाँ पे जो ये सब जो कीवर्ड्स लिख रहे हो, जन्म प्रमाण पत्र कैसे बनाएं, इन सब की जगह आप सिर्फ और सिर्फ बिहार रिजल्ट्स के बारे में अगर बात करोगे तो वो आपको ज़्यादा फ़ायदा देने वाला है। ऐसे मिक्स मत करो। एंड जैसा कि मैं देख सकता हूँ आप 2024 के बारे में आपने काफ़ी कम इन्फॉर्मेशन डाल रखी है, तो आपको अपने ब्लॉग को अपडेट करने की सख्त से सख्त ज़रूरत है। एंड इसके साथ साथ आपको लेटेस्ट कंटेंट लिखना बहुत ज़रूरी है, सिर्फ और सिर्फ बिहार रिजल्ट्स के ऊपर, रैदर देन कि आप पूरा जनरल कवर करो, राइट। देन यहाँ पे है ताज़ा न्यूज़पेपर डॉट आई एन. इन्होंने क्या करा है कि पहली बात तो ये एक कॉपी ब्लॉग है, आ, मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है किसका कॉपी ब्लॉग है ये, बट ये एक कहीं ना कहीं एक थोड़ा सा कॉपी ब्लॉग है। एंड इसके साथ साथ आ, इन्होंने क्या करा है, ये कवर कर रहे हैं जनरल न्यूज़, राइट। एंड जो भी इन्होंने कंसिस्टेंसी के साथ पूरा नहीं किया है, अपने ब्लॉग पे सही तरीके से काम नहीं किया, तो आपको पता है कि इस ब्लॉग को रिव्यू करके मैं इनके साथ कुछ वैल्यू नहीं ऐड कर पाऊंगा, सो इसीलिए ये ब्लॉग में रिव्यू नहीं कर रहा। देन यहाँ पे सॉफ्ट जगत डॉट कॉम करके ये एक ब्लॉग है। इन्होंने हाल फिलहाल तो कुछ तेरह दिन से आर्टिकल नहीं डाले हैं, एंड इनफैक्ट ये भी जो आर्टिकल्स हैं जो डाल रहे हैं ये बहुत रेगुलर बेसिस पे नहीं डाल रहे, कुछ स्वाइप्स के अंदर ही मैं मार्च तीन के इनके आर्टिकल के ऊपर आ चुका हूँ, राइट। सो आपको एग्जैक्टली पहली टिप तो मैं यही दूंगा कि आपको थोड़ा और कंसिस्टेंट होना पड़ेगा, मतलब आपको ज़्यादा से ज़्यादा आर्टिकल्स डालने पड़ेंगे, कम से कम दिन के एक आर्टिकल तो आपको डालने चाहिए। दूसरी टिप आपके लिए है कि आप बहुत अभी छोटे आर्टिकल्स लिख रहे हो और आप आर्टिकल में इमेजेस वगैरह नहीं यूज़ कर रहे हो, तो आपके लिए वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको इमेजेस वगैरह ऐड करनी चाहिए। आर्टिकल्स आपको रेगुलरली पोस्ट करने चाहिए एंड आपने अपने ब्लॉग को बहुत कलरफुल अभी बनाया हुआ है, इसको थोड़ा कम कलरफुल बनाइए एंड सिंगल नीश के ऊपर काम करने की कोशिश करिए। इन सब नीशेज में काफ़ी कॉम्पिटिशन है, आप इन नीशेज को छोड़ के अगर कोई नॉर्मल सी नीश पिक करते हो तो आपके लिए वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। देन यहाँ पे सरकारी रिजल्ट गवर्नमेंट जॉब्स, राइट।
पहली टिप आपको मैंने अपनी लास्ट की वीडियोस में दी है कि ऐसे पुश नोटिफिकेशन मत यूज़ करिए, ये टोटल स्पैम के अंदर आते हैं। आपको नॉर्मल येस नो वाली पुश नोटिफिकेशन यूज़ करनी है, आपको नो वाला ऑप्शन हाइड नहीं करना है बिकॉज ये अगेंस्ट द पॉलिसी है, राइट। यहाँ पे ये कवर कर रहे हैं सरकारी रिजल्ट, गवर्नमेंट जॉब्स। अब यहाँ पे दिक्कत ये है, दो इनके ब्लॉग पे कहीं ना कहीं ट्रैफिक आ रहा है, बट इनको प्रॉब्लम कहाँ पे आएगी कि ये जो आर्टिकल्स कवर कर रही हैं, क्योंकि बहुत ब्रॉड में कवर कर रहे हैं, तो ये बहुत एक बड़े सेगमेंट के साथ कंपटीशन कर रहे हैं। जैसे अभी मैंने वो बिहार वाली जो वेबसाइट आपको दिखाई थी, अगर आप उसकी तरह वेबसाइट बनाते हो जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा ब्रॉड नहीं जा रहे हो, आप एक single you know state, single city को टारगेट करके उसके ऊपर आप अगर रिजल्ट की इंफॉर्मेशन देते हो तो वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। एक बार अगर हम आपके आर्टिकल्स भी चेक कर लें कि आप आर्टिकल्स में क्या एग्जैक्टली कर रहे हो, तो आर्टिकल्स तो आपने सही से लिखे हुए हैं एंड आई बिलीव कि यस आप लिंक्स वगैरह भी सही दे रहे हो। हाँ, तो आर्टिकल्स तो आपके सही हैं, बस आपको थोड़ा अपना टॉपिक सही करना पड़ेगा कि आप किन टॉपिक्स पर आर्टिकल लिख रहे हो। यहाँ पे है Khaga pharmacy dot com, okay, health blog है। मैंने आगे भी काफ़ी बार बताया है कि हेल्थ ब्लॉग मैं न्यू ब्लॉगर्स को रेकमेंड नहीं करता। रीज़न क्या रहता है कि ये कहीं ना कहीं ना बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव होते हैं, तो आपको इनको रैंक कराने में काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टी आ सकती है। तो बेटर आपके लिए ये रहेगा कि आप ऐसे हेल्थ, मेडिकल, फार्मेसी वाले ब्लॉग टॉपिक्स उठाने से अच्छा जो बहुत कॉम्पिटिटिव है, आप थोड़े ईजी टॉपिक्स उठाओ। ईजी टॉपिक्स के लिए आप मेरी जाके रिसेंट की दो वीडियोस चेक कर सकते हो। वहाँ पे मैंने आपको कुछ टोटल 10 से 12 ईजी ब्लॉगिंग नीशेस बताई हैं 2024 में, जिनको आप you know देख के आप अपना नया ब्लॉग बना सकते हो। सो वो आप जाके वीडियो ज़रूर से चेकआउट करना। बढ़ते हैं अपने और ब्लॉग्स की तरफ। नेक्स्ट ब्लॉग हमारा है Pritam recipes dot com. So इन्होंने बनाया हुआ है रेसिपी नीश का ब्लॉग इन्होंने बनाया हुआ है। अगेन जैसे मैंने आपको बताया, रेसिपीज एक काफ़ी अच्छी नीश है वर्क करने के लिए। सबसे पहली टिप जो मैं आपको दूंगा वो ये है कि आपकी वेबसाइट ना बहुत स्लो लोड हो रही है। जैसे कि आप देख सकते हो अभी भी आपकी वेबसाइट लोड हो रही है, पूरी तरीके से लोड नहीं हुई है। तो आप अपनी वेबसाइट की लोडिंग स्पीड को थोड़ा सा ठीक करो। उसके लिए आप अपने होस्टिंग प्रोवाइडर से बात कर सकते हो। एंड अगर आप कोई भी होस्टिंग यूज़ कर रहे हो अदर देन Hostinger, तो आप Hostinger पे शिफ्ट हो सकते हो। Hostinger का कस्टमर सपोर्ट वगैरह काफ़ी अच्छा है एंड वो वेबसाइट की परफॉर्मेंस भी काफ़ी हद तक सही कर सकता है। नीचे मैंने Hostinger का लिंक दिया हुआ है, आप उसको जाके चेक कर सकते हो अगर आपको अपनी होस्टिंग को माइग्रेट करना है। अभी एक 10% का डिस्काउंट चल रहा है अगर आप मेरा कूपन कोड और मेरे लिंक से खरीदते हो, क्योंकि जैसे ही आप मेरे लिंक और मेरे कूपन कोड यूज़ करके खरीदते हो, मैं आपको $500 वर्थ की फ्री गुडीज आपको भेजता हूँ। सो आप डेफिनेटली वो चेकआउट कर सकते हो। बढ़ते हैं Blog Review की तरफ, तो वो यहाँ पे जैसा कि मैं देख सकता हूँ कि ये भी थोड़ी सी इनकंसिस्टेंट है अपने ब्लॉग पे, मतलब ये बहुत रेगुलर आर्टिकल जो है वो नहीं डाल रही है, राइट। तो पहली टिप तो इनको ये है कि आपको रेगुलर आर्टिकल्स डालने पड़ेंगे एंड रेसिपीज नीश का ब्लॉग एक काफ़ी सही ब्लॉग है, बट आपको जैसे मैंने बताया आपको एक तो अपनी स्पीड पे काम करना है, अपनी थोड़ी डिजाइनिंग पे काम करना है, एंड इसके साथ साथ आप जो कीवर्ड्स कवर कर रहे हो इस पे आर्टिकल की फॉर्मेटिंग थोड़ी और बेहतर करनी है। जैसा कि मैं भी देख सकता हूँ आर्टिकल तो आपने काफ़ी सही लिखा हुआ है, बट इसकी फॉर्मेटिंग ना कहीं ना कहीं सही नहीं है। एंड जैसा कि मैं देख सकता हूँ कि आप शायद ब्लॉगर पे आपने अभी अपना ब्लॉग बनाया हुआ है। सो मैं आपको ये डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि आज के कंपटीशन भरे दौर में अगर आज भी आप ब्लॉगर पे हो तो कहीं ना कहीं आप ना बहुत कुछ मिस आउट कर रहे हो। ब्लॉगर यूज़ करने में कोई दिक्कत नहीं है, बट कंसिडरिंग कि जितना कंपटीशन आज की डेट में है, आपके ब्लॉग को अच्छा दिखना बहुत ज़रूरी है। एंड ये सारे ऑप्शंस आपको वर्डप्रेस पे काफ़ी आसानी से मिलते हैं। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि आप इजीली वर्डप्रेस पे शिफ्ट हो सकते हो Hostinger का यूज़ करके। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, आप उसको जाके चेकआउट करो एंड अपने ब्लॉग को वहाँ पे माइग्रेट करो। आपको काफ़ी सारी इंप्रूवमेंट्स अपने ब्लॉग में करने को मिलेंगे, ऑप्शन मिलेगा आपको। देन यहाँ पे द गैजेट्स हिंदी इन्होंने बनाया हुआ है, न्यूज़ ब्लॉग इन्होंने बनाया हुआ है। एंड जैसे कि मैं देख सकता हूँ कि आर्टिकल्स तो ये रेगुलर डाल रहे हैं, मतलब दिन के एक दो एक दो आर्टिकल्स डाल रहे हैं। बट अगेन प्रॉब्लम वही है दोस्तों कि न्यूज़ में दो आर्टिकल भी पर डे कम ही है। एंड आप डाल भी ऐसे नीश में रहे हो, स्मार्टफोन्स वाली नीश में, जहाँ पे ऑलरेडी काफ़ी बड़े बड़े दिग्गज प्लेयर बैठे हुए हैं। तो आपको मैं रिकमेंड करता हूँ कि डोमेन तो आपका ठीक है, आप एग्जैक्टली क्या कर सकते हो कि आप रैदर देन मोबाइल फोन्स की न्यूज़ लिखने के जगह आप यहाँ पे गैजेट्स रिव्यू कर सकते हो हिंदी में, या फिर आर्टिकल्स लिख सकते हो जैसे बेस्ट ईयरफोन अंडर 500, राइट। ऐसे आर्टिकल्स को आप हिंदी में लिख सकते हो। सो ये कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा ग्रोथ देंगे कंपेयर टू जो आप अभी कर रहे हो अपने हिंदी ब्लॉग्स के साथ। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं यूथ्स अड्डा डॉट कॉम। ओके, तो इन्होंने क्या किया है, पहली बात तो लास्ट आर्टिकल इनका गया है बारह मिनट पहले, फिर तीन दिन पहले, फिर तीन दिन पहले, फिर तीन हफ्ते पहले, फिर चार हफ्ते पहले, राइट। तो कहीं ना कहीं जो मैं देख सकता हूँ कि ये कंसिस्टेंट तो अपने ब्लॉग पर बिल्कुल भी नहीं है। दो इन्होंने ब्लॉग अपना बहुत अच्छा बनाया हुआ है बट ये कंसिस्टेंट नहीं है, तो वो आपको हेल्प नहीं करने वाला, पहली चीज़। दूसरी चीज़, क्योंकि आप एक ऑटोमोबाइल में न्यूज़ सेगमेंट में हो तो कहीं ना कहीं वो भी आपके लिए बहुत कॉम्पिटिटिव होगा। आई विल सजेस्ट कि आप थोड़ी ईजी नीश पिक करो। नीश सिलेक्शन में अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो मेरी लास्ट की दो वीडियोस जाके देखो जो मैंने ब्लॉगिंग नीशेस के ऊपर बनाई है, वो कहीं ना कहीं आपको हेल्प करेंगे ये जानने में कि कौन सी नीश के ऊपर आप अपना ब्लॉग बना सकते हो। तो ये दो टिप्स हैं आपके लिए जिनका नाम था यूथ्स अड्डा डॉट कॉम। नेक्स्ट ब्लॉग की तरफ बढ़ें तो वो है crick world cup dot co dot in. Okay, तो इन्होंने क्रिकेट के ऊपर ब्लॉग बनाया है। ये नीश मैंने लास्ट में रेकमेंड भी करी थी, ये थोड़ी बेटर नीश है। आ, सबसे पहले सजेशन तो आपको ये है कि आपको अपनी वेबसाइट की डिजाइनिंग थोड़ी सी बेहतर करनी पड़ेगी, बहुत अभी कंफ्यूजिंग और कंजस्टेड आपने अपना बनाया हुआ है। सेकंड टिप आपको ये है कि आपको अपने यूआरएल स्ट्रक्चर को इंप्रूव करना होगा। यूआरएल स्ट्रक्चर आपका ठीक नहीं है, आपको और छोटे यूआरएल्स डालने चाहिए। थर्ड टिप आपके लिए ये है कि रैदर देन यहाँ पे साइट नेम दिखाने के आप अपना ओरिजिनल नेम दिखाओ, ओरिजिनल डिस्क्रिप्शन दिखाओ, ओरिजिनल फोटो दिखाओ। ये गूगल में आपके ट्रस्ट को इंप्रूव करने में हेल्प करता है। साइड बार को एडिट करो, रिसेंट कमेंट यहाँ से हटा दो। इनफैक्ट आप अपने ब्लॉग को सिंगल लेआउट रख सकते हो, क्योंकि मैक्सिमम लोग आज की डेट में जो है वो मोबाइल पे देखते हैं, मोबाइल पे साइड बार वाला सेक्शन नहीं दिखता है। सो ये टिप, ये कुछ टिप्स हैं जो अगर आप फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपके ब्लॉग को ग्रो करने में हेल्प होगी। नेक्स्ट बढ़ते हैं यहाँ पे स्पिरिचुअल ज्ञान डॉट इन। ओके, काफ़ी यूनिक नीश इन्होंने पिक करी हुई है। ये यहाँ पे भगवत गीता इंडेक्स और वर्सेस के ऊपर आर्टिकल डाल रहे हैं, तो काफ़ी सही, मतलब बहुत बढ़िया कि आपने इतना यूनिक टॉपिक पिक किया है। आ, आप ऐसे ही इन टॉपिक्स के ऊपर अगर आर्टिकल लिखोगे तो I am pretty sure कि आपका ब्लॉग ग्रो करेगा। इंप्रूवमेंट वाइज अभी मैं आपको ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, मेन्यू आपको थोड़ा सा अपना ठीक करना चाहिए एंड इसके साथ साथ आप जैसे आर्टिकल्स लिख रहे हो लिखते जाओ, डेफिनेटली आपका ब्लॉग जो है फ्यूचर में अच्छा खासा ग्रो कर सकता है। नेक्स्ट ब्लॉग की तरफ बढ़े जो कि है रोज की खबरें dot com. Again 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 news blog, news blog, I don't like news blog. So इन्होंने क्या करा हुआ है, इन्होंने न्यूज़ ब्लॉग बनाया हुआ है मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर, ऑटोमोबाइल भी कवर कर रहे हैं। तो आपको पहली बात मैं यही टिप दूंगा कि पहली बात तो न्यूज़ ब्लॉग बनाना कोई बहुत समझदारी है नहीं। मैं अपनी, मैं कहता हूँ दस प्लस वीडियोस में ये कह चुका हूँ। फिर भी अगर आपको न्यूज़ ब्लॉग बनाना है तो न्यूज़ ब्लॉग बनाने का सही तरीका ये होता है कि कम से कम आप दिन के चार से पाँच आर्टिकल्स डालो। जब आप चार से पाँच आर्टिकल्स डालोगे तो जाके आपको न्यूज़ ब्लॉग बनाने का कोई फ़ायदा होगा। तो अगर आप वो कर सकते हो तो वेल एंड गुड है, अगर आप वो नहीं कर सकते हो then I will say कि इससे मूव ऑन करके कोई अच्छी एवरग्रीन ब्लॉगिंग नीश पे अपना ब्लॉग बनाओ, वो आपको ज़्यादा बेनिफिट देगा। नेक्स्ट ब्लॉग की तरफ बढ़ें तो वो है nation nation today dot site. So इन्होंने ब्लॉग बनाया हुआ है बिजनेस केस स्टडीज के ऊपर। इंटरेस्टिंग नीश है, बट यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि आप जो टॉपिक्स कवर कर रहे हो, राइट, आपने जो टाइटल्स यहाँ पे दिए हुए हैं वो सही नहीं है। आपको यहाँ पे कैसे टारगेट करना चाहिए, एक्सप्रेस बीस business case study, right, आपको ऐसे टाइप के कीवर्ड्स टारगेट करना चाहिए, express bees success story, how did Xpressbees become so big, ऐसे टाइप के आप अगर टाइटल्स लिखोगे तो वो आपको ज़्यादा हेल्प करेंगे ऑर्गेनिकली रैंक करने में, क्योंकि ये जो आप स्टोरी बेस्ड टाइटल्स लिख रहे हो ना, ये आपको हेल्प नहीं करने वाले सर्चेज में आने के लिए। सो, कहीं ना कहीं येस, आपने काफ़ी अच्छी और काफ़ी इंटरेस्टिंग पिक, आपने काफ़ी अच्छी और इंटरेस्टिंग नीश पिक करी है, बट आपको अपने थोड़े टाइटल्स और एसईओ टाइटल्स, मेटा डिस्क्रिप्शन, इन पे थोड़ा सा काम करना होगा, जो मैंने आपको बताया कि आप वो कैसे करोगे, आपको किन टाइप के कीवर्ड्स और किन टाइप के टाइटल्स को अपने ब्लॉग में रखना है। आप आर्टिकल की आपकी लेंथ ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, टॉपिक भी आप ठीक कवर कर रहे हो, नीश भी ओवरऑल काफ़ी अच्छी है, बस आपको अपने थोड़े टाइटल्स आप अगर इंप्रूव करोगे, रेगुलर आर्टिकल्स और जितनी ज़्यादा बिजनेस केस स्टडीज आप लिख सकते हो वो लिखोगे तो वहाँ पे आपको कहीं ना कहीं और ज़्यादा हेल्प होगी। देन यहाँ पे नेक्स्ट ब्लॉग है trading with Deepak dot com. तो यहाँ पे ये जो है ट्रेडिंग के बारे में बता रहे हैं, बट द प्रॉब्लम is कि यहाँ पे ये ट्रेडिंग के बारे में बता तो रहे हैं, पर इन्होंने जो है uh, पहली बात तो ब्लॉगर पे अपना ब्लॉग बनाया हुआ है। तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि ब्लॉगर पे ब्लॉग बनाना कोई गलत बात नहीं है, बट इससे आपको ना काफ़ी डिसएडवांटेजेस हैं। तो पहली बात तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप वर्डप्रेस पे जा सकते हो, बहुत सस्ते में आप वर्डप्रेस पे शिफ्ट कर सकते हो अपने ब्लॉग को। बट स्टिल कंसिडरिंग आप जैसे टॉपिक्स कवर कर रहे हो, आपको अपने ब्लॉग पे थोड़ा और फ्रीक्वेंटली काम करना पड़ेगा, जो कि अभी आप नहीं कर रहे हो। दिन के आप कंसिडरिंग आप स्टॉक मार्केट वाली नीश में हो, हर दिन इतना कुछ होता है, आपको रोज के सात आठ आर्टिकल्स तो मिनिमम डालने चाहिए, जो कि आप अभी नहीं डाल रहे हो। तो अगर हाँ इन दो चीज़ों पे आप काम करते हो तो डेफिनेटली ये एक अच्छा ब्लॉग, एक अच्छा टॉपिक हो सकता है। आप इसमें और बेहतर कीवर्ड रिसर्च कर सकते हो। जैसे अगर मैं आपको कीवर्ड बताऊं तो आप यहाँ पे स्टॉक प्राइस प्रिडिक्शन वाले कीवर्ड्स टारगेट कर सकते हो, वो काफ़ी अच्छा रैंक करते हैं और वो ईजी टू रैंक कीवर्ड्स भी होते हैं। तो हाँ, इन टिप्स को फॉलो करके आप डेफिनेटली अपने ब्लॉग को ग्रो कर सकते हो। देन यहाँ पे है tech web two dot com, I don't know इन्होंने कैसा नाम लिया है, ये भी न्यूज़ ब्लॉग इन्होंने बनाया हुआ है। एंड प्रॉब्लम इनके साथ भी वही है कि ये रेगुलर आर्टिकल्स न्यूज़ ब्लॉग बना तो लिया है बट रेगुलर आर्टिकल्स नहीं डाल रहे हैं। इनकी वेबसाइट भी टिपिकल एक कॉपी न्यूज़ वेबसाइट है, तो मैं इस वेबसाइट को रिव्यू नहीं करने वाला। देन यहाँ पे है थार देखो डॉट कॉम, राइट। सो इन्होंने भी ऑटोमोबाइल के ऊपर ही अपना पूरा ब्लॉग बनाया हुआ है और इनका पहली बात तो मेरे को नाम नहीं समझ आया कि इन्होंने एक ऐसा नाम रखा है, राइट। तो क्योंकि आपने जो नाम रखा है वो आपको बहुत लिमिटेड कर देता है। फिर जैसे आप कीवर्ड्स और टॉपिक कवर करो, ये इतने अच्छे सर्च नहीं होते हैं, क्योंकि ये सर्च नहीं होते तो कहीं ना कहीं रैंक नहीं होंगे। सो आपको अपनी पूरी नीश को कहीं ना कहीं बदलना होगा, आपको एक फ्रेश शुरुआत करनी होगी कोई ऐसे टॉपिक के अंदर जो कि आपको लॉन्ग टर्म में आर्टिकल्स लिखने में आसानी हो और इतना कॉम्पिटिटिव भी ना हो, न्यूज़ सेगमेंट का ना हो तो बेहतर रहेगा। देन यहाँ पे है tech trio talk dot com, काफ़ी कॉम्प्लेक्स नाम इन्होंने रखा हुआ है। एंड इनके अगर मैं ब्लॉग की बात करूं तो सबसे बड़ी गलती जो ये अपने ब्लॉग पे कर रहे हैं वो ये है कि ये इन्होंने अफिलिएट टाइप का ब्लॉग अपना बनाया हुआ है, राइट। एंड ये कवर कर रहे हैं सब कुछ, ये लैपटॉप्स भी कवर कर रहे हैं, ये जीपीयूज भी कवर कर रहे हैं, ये स्मार्ट वॉचेस भी कवर कर रहे हैं। तो पहली सजेशन तो आपको ये है कि आप सिर्फ एक सिंगल चीज़ पे काम करो, या तो सिर्फ लैपटॉप रिव्यूज़ पे काम करो या सिर्फ हेडफोन्स पे करो। एंड अपने ब्लॉग के डिज़ाइन को कहीं ना कहीं थोड़ा सा इम्प्रूव करो। और आपके ब्लॉग पे मिस्टेक भी है, जैसे आपका यहाँ पे ये सब चीज़ें ना कैपिटल में होनी चाहिए थी, जो कैपिटल में नहीं है। एंड इतने सारे प्रोडक्ट्स आप जैसे दिखा रहे हो टेबल में, ये मोबाइल पे सही से नहीं आता, तो आपको इस पे भी थोड़ा काम करना पड़ेगा। एंड अपने आर्टिकल को थोड़ा और एंगेजिंग बनाओ, इतना ज़्यादा बोरिंग टेक्स्ट भरा हुआ है, आपने कोई एडिटिंग कोई फॉर्मेटिंग नहीं करी हुई है, तो ये आपको कहीं ना कहीं हेल्प नहीं करने वाले। तो अपने आर्टिकल्स को इम्प्रूव करो, थोड़ी बेटर नीश पे काम करो, यहाँ पे अपनी फ़ोटो लगाओ। ये चेंजेस अगर आप करते हो तो कहीं ना कहीं आपका ब्लॉग ग्रो करने का चांस थोड़ा सा इसमें है यहाँ पे। नेक्स्ट ब्लॉग हम देखें तो ये है news talk twenty four dot in. Okay, तो इन्होंने अगेन इन्होंने बनाया हुआ है एक न्यूज़ ब्लॉग बनाया हुआ है, राइट। एंड दो मैं न्यूज़ ब्लॉग रेकमेंड नहीं करता हूँ, uh, तो मैं इस ब्लॉग को ज़्यादा क्या ही रिव्यू करूँ, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट ब्लॉग हमारा है fin info blog dot com.
ओके, तो इन्होंने बाहर के ऊपर फाइनेंस ब्लॉग बनाया हुआ है एंड प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि ये रेगुलर आर्टिकल डाल नहीं रहे एंड इन्होंने जो टॉपिक सजेस्ट जो उठाया है वो कहीं ना कहीं ना बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है, तो वो आपको हेल्प नहीं करने वाला। आपको थोड़े ईजियर टॉपिक्स उठाने पड़ेंगे, आपको अपने ब्लॉग के डिज़ाइन पे भी काम करना पड़ेगा एंड आपको आर्टिकल्स रेगुलर डालने पड़ेंगे। ये कुछ चेंजेस अगर आप करते हो तो जाके कहीं ना कहीं आपका ब्लॉग बेटर रैंक करेगा। बढ़ते हैं और ब्लॉग्स को रिव्यू करने की तरफ। यहाँ पे जैसा कि मैं देख सकता हूँ बहुत लोगों ने इस फॉर्म में वेबसाइट यूआरएल डालने की जगह यस यस डाला हुआ और अपना वेबसाइट यूआरएल कहीं पर डाला ही नहीं है। सो, उनका अब हम क्या ही कर सकते हैं। Stars unfolded dot com. So यहाँ पे मेरे को समझ नहीं आ रहा है इन्होंने किस चीज़ का ब्लॉग बनाया हुआ है। ओके, शायद बायोग्राफी वगैरह का ब्लॉग इन्होंने बनाया हुआ है, बट अगेन इनकी ब्लॉग की डिज़ाइनिंग कहीं ना कहीं सही नहीं है और फॉर्मेटिंग भी सही नहीं है, तो आपको इस पर काम करने की ज़रूरत है। बट यस, आपका टॉपिक सही है तो आपको टॉपिक कवर करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। देन यहाँ पे है लेटेस्ट योजना। अब अगेन ये भी योजना के ऊपर ब्लॉग्स डाल रहे हैं, तो आपको यहाँ पे इन सब कीवर्ड्स पे ट्रैफिक आ रहा था I guess, and अभी करंटली शायद नहीं आ रहा है due to Google update I believe. Yes, आपका ब्लॉग भी गूगल अपडेट में हिट हुआ था। सो, आपके लिए रिकमेंडेशन तो मैं यही दूंगा कि जिन टाइप्स के कीवर्ड्स पे आपको पहले ट्रैफिक आ रहा था उन्हीं टाइप के कीवर्ड्स आप कंटिन्यू करो लिखना एंड काम करते रहो, क्योंकि कहीं ना कहीं आप अगर अभी काम करोगे तो ही जाके आगे जाके आपका ब्लॉग जो है वो ग्रो करेगा। आप अगर अभी काम करना बंद कर दोगे तो ब्लॉग ग्रो कराना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं वेबसाइट्स के ऊपर। जान खबर 24, अगेन न्यूज़ ब्लॉग है, मूवीज़ नीश का इन्होंने ब्लॉग बनाया हुआ है एंड कवर सब कुछ कर रहे हैं। एंड अगेन जैसा आपको पता है न्यूज़ ब्लॉग मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आते हैं, सो मैं इसको क्या ही रिव्यू करूँ, मैं इसको रिव्यू नहीं कर रहा। नेक्स्ट हमारा है माय जॉब वैकेंसी। अगेन इन्होंने भी अपना जो पुश नोटिफिकेशन है वो थोड़े गलत तरीके से लगा रखा है। इन्होंने एड्स भी और जो अपनी पूरी ब्लॉग की डिज़ाइनिंग है वो भी कहीं ना कहीं सही तरीके से नहीं करी हुई है। सो, पहली दो सजेशन तो आपको ये है कि आपको ये दो चीज़ों को इम्प्रूव करना है एंड आपको भी जॉब सेगमेंट में काम करते हुए कुछ सेलेक्टेड टॉपिक्स और कुछ सेलेक्टेड सिटीज़ के ऊपर ही काम करना चाहिए, तो जाके आपको बेनिफिट होगा। राइट, नेक्स्ट बढ़ते हैं my health paradise health blog. Again <laughs> आपको पता है कि हेल्थ ब्लॉग जो है आपको नहीं बनाना चाहिए, बेटर आपके लिए नहीं रहेगा। चौबीस खबरें, ट्वेंटी फोर खबरें, न्यूज़ ब्लॉग, रेगुलर आर्टिकल ये नहीं डाल रहे हैं, इनके लिए काफ़ी प्रॉब्लमेटिक होगा अपने ब्लॉग को ग्रो करना। सो दैट इज़ वाई मैं इस ब्लॉग को रिव्यू नहीं करूंगा। देन यहाँ पे है आई पॉपकॉर्न डॉट कॉम।
ओके, तो इन्होंने बनाया हुआ है यूएस मूवीज़ के ऊपर का ब्लॉग। नीश तो आपकी काफ़ी अच्छी है, बट कहीं ना कहीं इस नीश में थोड़ा सा कंपटीशन है, तो आपको थोड़ा और ज़्यादा काम करना पड़ेगा इस नीश में अपने ब्लॉग को रैंक कराने के लिए। एंड कहीं ना कहीं अगर मैं आपके ब्लॉग डिज़ाइन को देखूं तो वो काफ़ी काबिल तारीफ़, अच्छा एंड क्लीन आपने ब्लॉग डिज़ाइन किया हुआ है एंड आपके आर्टिकल्स की लेंथ भी ठीक है। बस आपको रेगुलरली बेसिस पे और अच्छे कीवर्ड्स और अच्छे टॉपिक्स पे काम करोगे देन डेफिनेटली आपका ब्लॉग काफ़ी अच्छा खासा ग्रो कर सकता है। यहाँ पे है प्रो इंस्पेक्टो डॉट कॉम। ओ भाई साहब, इन्होंने तो इतनी इतनी डिफिकल्ट और इतनी कॉम्पिटिटिव नीश चूज करी हुई है वेट लॉस के ऊपर, तो ये तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता हूँ। I don't know कि कौन आप लोग को ये सब नीशेस रिकमेंड कर रहा है ना, आप क्यों ऐसे टाइप की नीशेस पे ब्लॉग अपना बना लो। देन यहाँ पे है टॉपिक मिक्सर, जो इन्होंने नाम रखा है ना ब्लॉग का, ये एक्चुअली वही कर रहे हैं कि टॉपिक्स को मिक्स कर रहे हैं और न्यूज़ वाले आर्टिकल लिख रहे हैं जो कि ये रेगुलर भी नहीं लिख पा रहे हैं। तो आपको मेरा आंसर पता है कि मैं ऐसे ब्लॉग को रिव्यू नहीं करता। रीज़न बीइंग कि आपको कुछ ऐसे टॉपिक्स पे काम करना चाहिए जो कि एवरग्रीन हो, जो कि ईजी हो। आपको किसी नीश पे काम करना है, आपको न्यूज़ जैसी टाइप की चीज़ों पे नहीं काम करना चाहिए। देन यहाँ पे है स्टेट अलर्ट्स डॉट कॉम। इन्होंने भी पता नहीं क्या ही अपना ब्लॉग बना रखा है। पहली बात तो आपको डिज़ाइन को थोड़ा ठीक करना पड़ेगा एंड अपने टॉपिक्स को भी थोड़ा ध्यान से देख के लिखना पड़ेगा। ये आप न्यूज़ वाले जो टॉपिक्स लिख रहे हो एंड रेगुलरली नहीं डाल रहे हो, आपको कहीं ना कहीं इसको इंप्रूव करने की ज़रूरत है। Health improvement dot in, again health blog review करना बहुत मुश्किल है। देन यहाँ पे है हमारा सीखते रहो dot com. Again news blog इन्होंने बनाया हुआ है एंड न्यूज़ ब्लॉग होने के बावजूद भी ये रेगुलर आर्टिकल्स नहीं डाल रहे। मार्च 24 के बाद इनका कोई आर्टिकल ही नहीं गया है। सो अगेन आपको मेरा आंसर पता है कि आपको और रेगुलरली अपने आर्टिकल डालने चाहिए। सॉफ्टवेयर टेस्टिंग लाइब्रेरी 16 सितंबर, मतलब ऑलमोस्ट 6 महीने से इनके ब्लॉग पे कोई आर्टिकल ही नहीं गया है, तो मैं क्या ही रिव्यू करूं। टेक अड्डा डॉट कॉम, ये ब्लॉग मैं पास्ट में मैं रिव्यू कर चुका हूँ। इन्होंने अपने ब्लॉग पे कोई इंप्रूवमेंट नहीं करी है। रीजन बीइंग कि पहले भी ये न्यूज़ कवर कर रहे थे, आज भी न्यूज़ कवर कर रहे हैं, आर्टिकल ज़्यादा टब भी नहीं डाल रहे थे, आर्टिकल ज़्यादा अब भी नहीं डाल रहे, दैट इज़ वाई इनका ब्लॉग आज भी ग्रो नहीं कर रहा है। देन यहाँ पे टेक्नोलॉजी जानकारी डॉट कॉम, यहाँ पे ये कवर कर रहे हैं काफ़ी सारे मल्टी नीश के बेस्ट वाले आर्टिकल्स। तो आपको मैं यही टिप दूंगा जो मैंने पास्ट में दी थी कि आपको सिंगल नीश पहले पिक करनी है, उस सिंगल नीश में मैक्सिमम कीवर्ड्स को रैंक कराना है, देन जाके आपको मल्टी नीश में घुसना है। एंड आप आर्टिकल्स की लेंथ भी छोटी लिख रहे हो, आपका ब्लॉग भी सही से डिजाइन नहीं है, तो ये भी कुछ और इंप्रूवमेंट है जो आपको, आपको अपने ब्लॉग पे करनी चाहिए। Starting parenting over dot com, काफ़ी इंटरेस्टिंग नीश, देख के अच्छा लगा, पर यहाँ पे आपको ना थोड़ी अपनी कीवर्ड रिसर्च पे काम करना पड़ेगा। आप ये जो टॉपिक्स लिख रहे हो यूट्यूब वीडियोस में चलते हैं, ब्लॉग में नहीं चलते हैं। आपको ऐसे कीवर्ड्स कवर करने चाहिए जो एवरग्रीन में वे में सर्च होते हो, राइट। सो अगर आप वैसे टाइप के कीवर्ड्स कवर करोगे तो आपके लिए कहीं ना कहीं वो हेल्प करेगा। डिज़ाइन आपने अपने ब्लॉग को बहुत अच्छा किया हुआ है, उसके लिए बिग सैल्यूट। तो दैट इज इट आज की वीडियो के लिए। मैंने कुछ 40 ब्लॉग के आसपास रिव्यू करे। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग आने वाली है, मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो, जो कि है कि आर्बिट्राज हम कैसे कर सकते हैं। वो वीडियो आएगी नेक्स्ट वीक मेरे चैनल पे। टिल देन स्टे ट्यून्ड। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आपने नहीं किया है, बेल नोटिफिकेशन भी दबाइए, फॉलो करिए हमें हमारे इंस्टाग्राम पेज पे एंड जाके हमारे लेटेस्ट पॉडकास्ट सीरीज को भी देखिए। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye bye.